नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. 9 अगस्त का कोरोना अपडेट बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। आंकड़े कल के जैसे ही हैं, यानी लगभग 4000 के आसपास। जो नए आंकड़े सामने आए हैं पिछले 24 घंटे में, उनकी संख्या है 3934, यानी अब बिहार में कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या है वो पहुंच गई है उन्यासी हजार सात सौ बीस के पास। राजधानी पटना ने भी आज कोरोना के नए संक्रमित मरीजों के मिलने का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, यानी पहली बार पटना में 24 घंटे में 700 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। आज जो रिपोर्ट आई है बिहार स्वास्थ्य विभाग की कोरोना पर, उसमें बताया गया है कि केवल पटना से सात सौ इक्यासी नए संक्रमित मरीज मिले हैं। सोचिए कि राजधानी पटना की स्थिति किस हाल में पहुंचती जा रही है लगातार। एक नजर डाल लीजिए कि किस जिले से कितने नए संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटा में मिले हैं। अररिया चौरानवे, अरवल सत्ताईस, औरंगाबाद बावन, बांका इकतालीस, बेगूसराय दो सौ चौवालीस, भागलपुर संतानवे, भोजपुर एक सौ नौ, बक्सर पैंसठ, दरभंगा अंठावन, ईस्ट चंपारण एक सौ बासठ, गया तिरासी, गोपालगंज एक सौ पंद्रह, जमुई पचपन, जहानाबाद बत्तीस, कैमूर पैंतालीस, कटिहार एक सौ सतहत्तर, खगड़िया पच्चीस, किशनगंज अड़तालीस, लखीसराय बावन, मधेपुरा अड़तालीस, मधुबनी नवासी, मुंगेर तिरानवे, मुजफ्फरपुर एक सौ अट्ठाईस, नालंदा एक सौ तीन, नवादा अठारह, पटना सात सौ इक्यासी, पूर्णिया छिहत्तर, रोहतास एक सौ इकतीस, सहरसा एक सौ आठ, समस्तीपुर एक सौ छियालीस, सारण एक सौ साठ, शेखपुरा सत्तर, शिवहर इक्कीस, सीतामढ़ी छत्तीस, सिवान इक्यावन, सुपौल सैंतालीस, वैशाली एक सौ बत्तीस, वेस्ट चंपारण एक सौ आठ। इस तरह पिछले 24 घंटे में बिहार के सभी जिलों से उनचालीस सौ चौंतीस नए संक्रमित मरीज मिले हैं। बिहार सरकार का यह कहना है कि बिहार में अब जांच काफी ज्यादा होने लगी है, इसलिए मामले बढ़े हैं। हाँ, यह बात जरूर सही है कि बिहार में अब जांच सत्तर से पचहत्तर हजार के आसपास होने लगी है, तो मामले जो हैं वो अब लगभग चार हजार आने लगे हैं प्रतिदिन। रिकवरी रेट को लेकर भी लगातार बयानबाजियां चलती आ रही हैं कि रिकवरी रेट बिहार का सही है। किस प्रकार से वो सही है यह बात समझ में नहीं आती, क्योंकि बिहार का रिकवरी रेट राष्ट्रीय औसत से भी नीचे है। बिहार का रिकवरी रेट चौंसठ से पैंसठ प्रतिशत के आसपास है, जबकि राष्ट्रीय औसत भारत का, देश का रिकवरी रेट का लगभग सड़सठ प्रतिशत के आसपास का है। जब आपका औसत राष्ट्रीय औसत से नीचे है, फिर आप किस मुंह से और किस तरह से इस बात को सही ठहरा रहे हैं कि आपका रिकवरी रेट, बिहार का रिकवरी रेट बेहतर है, यह समझ से परे है, क्योंकि आंकड़े जो है मिलने की वो ज़्यादा है और लोगों के ठीक होने की वो काफ़ी कम अब हो गई है। बिहार के रिकवरी रेट को लेकर सरकार ना बोले तो ज़्यादा बेहतर है फिलहाल की स्थिति में। दूसरी बात, जांच को लेकर मैं फिर से एक बार कहूंगा, वो है रैपिड एंटीजन टेस्ट को लेकर। सरकार, बिहार सरकार आंकड़ा नहीं बताती है कि रैपिड एंटीजन टेस्ट कितने होते हैं, फिर आरटीपीसीआर टेस्ट कितने होते हैं। आंकड़ा बताए तो समझ में आए कि किस हिसाब से जांच बिहार में बढ़ी है तो किस हिसाब से मरीज मिल रहे हैं, क्योंकि आरटीपीसीआर टेस्ट को भारत में सबसे सफल रिपोर्ट देने वाली जांच मानी जाती है। रैपिड एंटीजन रैपिड एंटीजन बिहार में नहीं पूरे भारत में इसको लेकर संशय हमेशा से ही बरकरार रहा है कि यह मामले कई मामलों में गलत रिपोर्ट बताती है। पॉजिटिव मामलों में तो फिलहाल अगर पॉजिटिव बता दी तो जांच शुरू हो जाता है, लेकिन अगर मामला यह रिपोर्ट निगेटिव बताती है तो जरूरी नहीं कि वो रिपोर्ट सही ही हो। अगर आप में लक्षण है तो सरकार आई, स्वास्थ्य विभाग आपसे कहती है कि आप जाकर एक बार आरटीपीसीआर टेस्ट कराएं ताकि आप कंफर्म हो जाएं कि आप में कोरोना के लक्षण है या नहीं। रैपिड एंटीजन एक और बात बताती है, वो यह बताती है कि फिलहाल आप कोरोना पॉजिटिव हैं कि नहीं, या यह नहीं बताती कि आप पहले संक्रमित हुए थे कि नहीं, यानी आपके अंदर एंटीबॉडी की टेस्ट यह नहीं करती है। तो अब किस आधार पर रैपिड एंटीजन को बढ़ावा दे रहे हैं, यह समझ से परे है। दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली सरकार को फटकार लगाई कि आप रैपिड एंटीजन नहीं बढ़ाइए, आरटीपीसीआर टेस्ट बढ़ाइए, आरटीपीसीआर जो टेस्ट है वो ज्यादा संख्या में कीजिए। लेकिन बिहार में केवल और केवल रैपिड एंटीजन टेस्ट किया जा रहा है, आरटीपीसीआर का नाम ही लगभग गायब हो चुका है। अगर गायब नहीं हुआ है तो बिहार सरकार बताए कि रैपिड एंटीजन के जांच कितने हैं, आरटीपीसीआर के जांच कितने हो रहे हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि आरटीपीसीआर की जांच की जो संख्या है वो पहले की तुलना में घटते ही जा रही है, बढ़ नहीं रही है। अगर आंकड़े वो नहीं बताएंगे तो लोगों को और मीडिया की नज़र में तो यही दिखाई दे रहा है फिलहाल की स्थिति में। बस फिलहाल आपसे यही कहूंगा, अपनी सुरक्षा कीजिए, सुरक्षित रहिए, मास्क का उपयोग कीजिए, सैनिटाइजर को साथ रखिए अगर बाहर निकलते हैं तो ज़रूरत पड़ सकती है, सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखिए और सरकार पर ज़्यादा भरोसा ना कर अपने जान की सुरक्षा स्वयं करें तो ज़्यादा बेहतर है। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।